हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा। हेलो एवरीवन, मैं मनीषा आप सबका स्वागत करती हूँ। गाइस आज जो है हमारे माइंड में जो है एक ब्रिलियंट आइडिया आया है। तो आज कुछ ऐसा healthy लिक्विड बनाने जा रहे हैं हम लोग यहाँ पे घर पे, जो healthy भी है और सेहत के लिए काफ़ी अच्छा है। तो उसके लिए मेरी हेल्प करेंगे कृषि और मनन।
Hello guys.
<laughs> So guys अभी जो है हम लोग जो बनाने जा रहे हैं उसका नाम जो है उसका नाम क्या है मनन?
Milk shake I think मैंने यही
हाँ ये मिल्क शेक है, लेकिन उसकी इफेक्ट जो है वो बीट से है। तो इसमें हम बनाने जा रहे हैं बीट वाला मिल्क शेक।
अभी अभी नहीं आती है।
हम बनाएंगे बीट वाला मिल्क शेक। तो जो मिल्क शेक है उसकी जो खासियत है कि उनके साथ जो है बीट अगर मिक्स करते हैं तो बीट जो है वो हमारी सेहत के लिए अभी काफ़ी अच्छा है। तो चलिए मैं आपको दिखाने जा रही हूँ कि मैं कैसे बनाती हूँ और कौन सी चीज़ें जो है वो हम मिल्क शेक में ऐड करेंगे। सो चलिए let's go.
Tata.
सो यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम आज बनाने जा रहे हैं बीट के लड्डू वाला जो है मिल्क शेक। तो देखिए ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे मेरे पास अभी मौजूद है। तो ये मैं सबसे पहले आपको मैं दिखाने जा रही हूँ, ये है बीट वाले लड्डू जो घर पे बनाए हैं हमने बीट में से, क्योंकि ऐसे ही बीट हमें पसंद नहीं है, हम नहीं खा सकते क्योंकि वो उसका टेस्ट जो है अच्छा नहीं लगता है हमें। लेकिन ये देखिए ये लड्डू है बीट वाले जो हमने घर पे बनाए हैं। अगर आप इसे खाओगे तो फिर आपको इसका टेस्ट जो है वो बहुत अच्छा लगेगा। तो ये लड्डू जो है वो हमने पहले से बना लिए हैं। यहाँ पे देखिए ये इसमें मैंने जो है थोड़ा सा मैंने शाही गुलाब शरबत रखा है और ये देखिए यहाँ पे मैंने मिल्क रखा है और यहाँ पे है ओरियो बिस्किट। सो गाइज ये जो हम शाही गुलाब शरबत जो हम यूज़ कर रहे हैं वो है गिरिराज शरबत, उसका शाही गुलाब जो है उनको हम यूज़ करेंगे। तो अभी जो है मैं आपको इनका मेथड जो है पूरा का पूरा मैं इसे कैसे बनाऊंगी वो मैं अभी आपके सामने रिप्रेजेंट कर रही हूँ। तो सबसे पहले हम जो है इसमें डालेंगे ये दूध। देखिए दूध को मैंने इसमें डाला है। अभी दूध डालने के बाद इसमें हम क्या करेंगे, हमारे पास जो यहाँ पे शाही गुलाब जो है देखिए इसमें से जो है शाही गुलाब मैंने थोड़ा सा अलग रखा है, तो इसको हम इसमें डाल देंगे शाही गुलाब को। देखिए हमने शाही गुलाब को अंदर डाल दिया यहाँ पर। अब देखिए आप इसका कलर जो है थोड़ा थोड़ा करके यहाँ पे चेंज होता जाएगा। तो अभी हम इसको हिलाएंगे अच्छी तरह से, इसको जो है हमें मिक्स करना है। देखिए इनको हिलाते रहना है और इनका कलर अभी चेंज हो जाएगा, कलर जो है इनका पिंक हो जाएगा। देखिए शाही गुलाब हमने दूध में मिला लिया है, अच्छी तरह से उनको हमने हिला लिया है। अब हम इसमें डालेंगे ये जो बीट के लड्डू है वो लड्डू हम इसके अंदर डालेंगे। अभी उसको हम ऐसे खोल के डालेंगे थोड़ा सा अलग करके, ताकि ये जो है इसमें अच्छी तरह से जो है घुल मिल जाए। तो चलिए अब हम इसको ना बहुत अच्छी तरह से एकदम से इनको मिक्स कर लेते हैं।
यहाँ पे जैसे कि हमने अच्छी तरह से इसको मिक्स किया है, देखिए उतना अच्छा मिक्स करना है हमें, इसको ब्लेंड नहीं करना है। अगर इसको ब्लेंड करेंगे तो फिर इसमें प्रॉब्लम क्या होगी कि ये जो पल्प्स यहाँ पे हमें अभी देखिए ये थोड़ा सा गट्ठे और पल्प्स जो हमें रखने हैं वो नहीं मिलेंगे, उसका टेस्ट जो है वो हमें नहीं मिलेगा। तो इसीलिए क्या करना है, इसको ब्लेंड करेंगे लेकिन सिर्फ चम्मच से ही ब्लेंड करेंगे। अच्छी तरह से हम जो है इसके ब्लेंड करते रहेंगे। और ये जो हमने यहाँ पे बीट के जो लड्डू है उसमें पहले से ही थोड़े से काजू बादाम और किशमिश जो है वो हमने ऐड कर ली थी उसमें, तो इसलिए मैंने अलग से इसमें नहीं डाली है। और ख़ास करके इसका अभी मैं आप एक और चीज़ आपको बताऊं कि इनको बनाते समय जो है हमें इसमें शुगर नहीं डालनी है, क्योंकि ये जो शरबत है उसमें जो पहले से ही शुगर एडेड होती है, और ये जो लड्डू है उसमें भी हमें इन्हें बनाते समय जो है शुगर इसमें डाला था। तो अभी क्या है कि इसमें अलग से शुगर नहीं डालनी है, क्योंकि ये दोनों चीज़ों में शुगर है, तो शुगर ऑलरेडी यहाँ पे एडेड है। और लड्डू की रेसिपी जैसे कि मैंने बताया मैं आपको ज़रूर डाल दूंगी, और ये लड्डू कैसे बनाते हैं वो भी आप इनमें से सीख जाओगे। तो अभी यहाँ पे देखिए इसको हमने अच्छी तरह से ब्लेंड किया है, और अब मैं इसको जो है अभी हम इसको करेंगे गार्निश। तो अभी कैसे करेंगे इसका गार्निश, तो गाइज मेरे पास जो है एक देखिए यहाँ पे ये है एक कप। सो ये कप जो है वो मैजिक कप है। अभी आप बोलोगे कि ये तो सिंपल कप है, ये कहाँ से मैजिक वाला हुआ। सो गाइज ये एक मैजिक कप है, वो मैं अभी आपको बताऊंगी कि इसमें मैजिक कैसे होता है। तो चलिए अभी जो है हमें पूरा इनको ना गार्निश करना है कि शेक को। अब हम इसमें जो हम आइसक्रीम भी यूज़ करने वाले हैं ऊपर से, और जैसा कि मैंने बताया आपको ओरियो बिस्किट जो है तो हम उसको भी ऐड करेंगे। तो चलिए अभी मैं आपको बताती हूँ कि हम जो है इस कप को मैजिक कप कैसे बनाएंगे। देखिए ध्यान से देख लीजिए, अभी इसमें कोई इफेक्ट नहीं है, लेकिन जैसे ही मैं इसमें ये शेक डालूंगी तो ये अपना मैजिक आपको दिखाएगा। तो चलिए गाइस अभी जो है हम थोड़ा सा इसको गार्निश कर लेते हैं। सो ये देखिए जो हमारे पास, मैंने जैसे आपको बोला था कि हम यूज़ करने वाले हैं ओरियो बिस्किट, तो ओरियो बिस्किट जो है उनके हमने यहाँ पे ऐसे टुकड़े कर लिए हैं। देखिए छोटे छोटे टुकड़े जो है। तो अभी फर्स्ट जो है हम ग्लास में डालेंगे इसको ओरियो बिस्किट को। देखो मैंने यहाँ पे ग्लास में इसको डाला है। तो गाइज यहाँ पे फर्स्ट लेयर जो है इनका वो हमें करना है ओरियो बिस्किट से। पूरा जो मैंने 3 बिस्किट्स इसमें जो है मैंने डाल दिए हैं। देखिए अभी लेयर फर्स्ट जो है वो ओरियो बिस्किट का है यहाँ पर। तो अभी इसको मैंने फर्स्ट लेयर यहाँ पे ऐसे मैंने सेट कर दिया। देखिए आप फर्स्ट लेयर अभी सेट हो गया है। अभी शुरू होने वाला है जादू। तो अभी आप मुझे कहेंगे कि जादू कैसे होगा। तो देखिए यहाँ पे जो ये शरबत है अभी इसको डालेंगे ग्लास में।
देखिए ये शरबत जो है अभी ग्लास में डाला जाएगा और यहाँ पे देखिए जादू शुरू होगा। देखिए ग्लास के अंदर लाइटिंग शुरू हो गई है। तो ये अभी आपके सामने ग्लास जो है वो जादू करने लगा है। यस, ये जो कप है वो लाइटिंग वाला है। तो देखिए यहाँ पे गाइज आप देख सकते हैं कि ये जो है बहुत ही इफेक्टेड है। ग्लास जो है वो पहले से ही मतलब उनके अंदर जो ऐसी एसेसरीज है कि इनको जो है हम कुछ भी अगर डालेंगे, आप इसमें पानी भी डालेंगे तो भी इसकी इफेक्ट जो है वो इसी तरह से आएगी। तो चलिए अभी हमने यहाँ पे जो है ये मिल्क शेक जो है इसमें डाला। अभी देखिए इसको मैं थोड़ा सा ऐसे नीचे जो है उनके बिस्किट के टुकड़े यहाँ पे जो मैंने डाले थे ओरियो के, वो भी आपको जब आप इसको पिएंगे तब इसका टेस्ट आएगा। लेकिन अभी ऊपर से हमें यहाँ पे क्या करना है, तो मैं अभी इसमें ऊपर से करने वाली हूँ आइसक्रीम वाला गार्निशिंग। सो गाइस ये देखिए अभी हम यहाँ पे डालेंगे ऊपर से आइसक्रीम। तो देखिए यहाँ पे ये आइसक्रीम का कप है, अभी इनमें से लेनी है आइसक्रीम और इसको डालना है इसमें। तो देखिए ये जो है हमने एक चम्मच जो है वो आइसक्रीम की ऊपर से यहाँ पे डाली। अभी एक और चम्मच हम डालेंगे यहाँ पे। यस, सो देखिए गाइस ये जो है आइसक्रीम वाला शेक अभी यहाँ पे आपके सामने बनाया है। तो देखिए अभी मैं आपको यहाँ पे दिखा रही हूँ, ये है ice cream shake, ice cream milk shake. ये देखिए आइसक्रीम मिल्क शेक आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना है। और ये बहुत ही शक्तिशाली शेक है। अभी सीज़न जो चल रहा है वो कैसा चल रहा है आपको पता है ना, अभी विंटर चल रहा है, विंटर चला गया है, चल नहीं रहा है, अभी जो है समर आ गया है। तो ये देखिए ये मैंने स्पेशली समर के लिए बनाया है। समर सीज़न में अगर आप ऐसा जो है आइसक्रीम वाला शेक अभी पीते हैं तो ये एनर्जेटिक भी बहुत है। नीचे देखिए आप हमारा ओरियो वाला जो इफेक्ट है वो नीचे दिख रहा है, ऊपर पिंक जो शरबत वाला और इसके ऊपर जो है आइसक्रीम वाला। सो I hope कि आप सबको ये पसंद आया होगा। और गाइज आप मुझे ज़रूर बताना कि आज जो मैंने है ये बनाया है मिल्क शेक, तो वो आपको कैसा लगा है। और आप भी घर पे ज़रूर ट्राई करना, I hope कि आपको भी पसंद आएगा। और अगर मेरा video आपको अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe. So चलिए फिर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट video में। सो टाटा, बाय बाय।